हमारी डेली लाइफ में हम बहुत सारे पैटर्ण्स को आप आसपास देखते हैं नंबर्स में भी हम पैटर्न देखते हैं जैसे आप रेन का पैटर्न देखते हूं आज रेन हुई कल नहीं हुई इंड़े में यह प्रस के दिन हम सोखते हैं कि आप नहीं होगी हैं ना यह गया है एक पैटर्ण्स में आप पैटर्न देखते हो नंबर्स के पैटर्न भी आप समझ सकते हुई जैसे नंबर्स के पैटर्न हमें बेसिकलिए वसे नैचरल नंबर की बाता एक करें तो व 1 2 3 4 तो आपको पता है कि यहां पर क्या रहा होगा क्योंकि एक प्रिक्स एक सिक्वेंस चल रहा है जो कि नेच्छल नंबर का पैटन चल रहा है इसी तरह से मालवगर में पुछ इस तरह से लिखू टू फोर शिक्स एट और एक नमबर यहां पर छोड़ दू और फिर इसके बाद टक्यों लिख दू तो आपको पता है कि यहाँ पर हошर चाहिए यहां पर हर हाल में क्या होना चाहिए है जो की यह architecture कीलाते है sequence कहलाते है क्या कहलाते है sequence जैसे example के लिए माल लिजी यहां पर मैंने लिखा one यहां पर लिखा four यहां पर मैंने लिखा nine यहां पर लिखा sixteen twenty five thirty six है तो अगर मालो में यहां पर आप से next नमबर पूछुंए आपर क्या आना चाहिए है नेक्ट नमबर चाहिए जाना किया और यह नमबर के स्क्वाइर यह बन रहा है नमबर के स्क्वाइर यह जैसे भी एक वह क्या यह क्या कंडिए शीक्श की बात करनी है और स्टियुन्स इसे सिक्वेंश की बात करनी है जिन सिक्वेंश के अंदर हर एक टर्म के बीच का जो डिफ्रेंस उस सब्सक्राइब हो common सब में कैसा हो common सब मैं सेम हो दोनों टर्म के बीच का हर सिक्वेंस जो भी सक्सेसिव टर्म आता जाएगा उसमें सब में डिफ्रेंस इसा मिले से मिले जैसे एक्जामपल के लिए यहां टू में से फॉर माइनस पॉर में से टू माइनस करो क्या आएगा तू इक्स में से फॉर टू एट में से शिक्स तू अब यहां पर अगर हम देखें तो फॉर में से वन माइनस करें तो च्री नैन में से फॉर करें तो फाइव अब यहां पर डिफ्रेंस सेम नहीं आ र रहेगा इस तरह के जो सिक्वेंच होंगे यह क्वैंच कहला प्रोक्राइश सब्सका हमें डिखने करेंगे मतय GIR funding कै होते हैं सिक्वेंच जिनमने क्या डेहनी को मिलता है प्रोग्रेंश यह बातारि आप test तो जितने भी सिक्वेंस है क्या वो एपी होते हैं कि नौ कि जितने में सिक्वेंस है फोसब एपी नहीं है यह जितने वी में फिल्थों क्या होते हैं sequence के तो हमें फिलाल सिर्फ ऐसे term की बात है करनी है ऐसे sequence की बात है करनी है जिनमें common difference same देखने को मिले example के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है 3,1,3,5,7,9 ठीक है अब अगर मैं सिर्फ इतने term लिखूं यहाँ पर सिर्फ इतने term लिखूं तो यह मेरे fix number term लिखें है तो ऐसी जो एपी होगी वो क्या कहलाएगी finite AP finite arithmetic progression कहलाएगा यह ठीक है और अगर मैं इसको ऐसे लिखूं 1,3,5,7,9 और फिर एंड सो ओन तो यह क्या कहलाएगी infinite AP clear है बात ठीक है तो हम अभी यह यह चैप्टर पढ़ेंगे तो हम दोनों तरह की AP की बात्ते करेंगे इसमें हम कुछ finite AP भी देखेंगे और कुछ infinite AP भी देखेंगे चीक है तो अब one by one समझों यहां पर इस AP का यहां जितना भी जो कुछ भी लिखा हुआ दिख रहा है आपको वो हर एक इस AP का term है क्या है term जान रखना यह जितने भी नंबर लिखे हुए है वह इन AP के क्या है term है term यह वर्ड क्लियर रखना term है अब यह term का number अलग अलग होगा जैसे कि यह वाला जो है यह first term है यह क्या है first term तो यहां पर यह है first term first term को हम बच्चों a से denote कर रहे हैं किसे denote कर रहे हैं a से ठीक है अच्छा यह जो ठीरी लिखा हुआ यह क्या है सेकेंड टर्म है सेकेंड टर्म जो है यह धान देने वाली बात है कि यह first term से ही बनाया सकता है अगर में कुछ specific number add करा दिया जाए कैसे अगर हम 3 को लिखना चाहें तो हम 3 को ऐसे लिख सकते हैं वन प्लस टू आया ना तो यह हमारा वन क्या है फ्च टर्म और यह कोर्द फ्च टू क्या है इस एपी का अमन डिफ्रेंस आया न इसका मतलर जो सेकेंड टर्म किसके एकवल है यह प्लस लिख अगर हम थ्च टर्म कीबात करें तर्म इस एपी का उसको भी अगर आप देखो तो फरस्ट टर्म को वन लिग लिए और टू इंटू में क्या लिग दिया तो यहां पर वन क्या है हमारे पास फरस्ट टर्म और टू इंटू में यह तू क्या है इसी तरह से 7 की बात करो 7 हमारा कैसा टर्म है बोलो फॉर्थ टर्म और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं देखो वन प्लस थ्री इंटू यहां पर वन क्या है पॉस्ट टर्म और ठीक है और टू क्या है इसका ओमन डिफ्रेंस चीक है बात आ रही संद्ध है कॉमन डिफ्रेंस अच्छा आप निकालते कैसे इसको मैनिस करोंगे तबब्ही यह तो सब जगे क्या रहने वाला है जैसे यह हमारा परस्ट टर्म है यह हमारा फंट टर्म है यह हमारा सैकंट है से पस्ट तर्म को माइनस करके क्या निकल जाता है common difference किसी भी sequence का AP होनी के लिए क्या जरूरी है कि उसका common difference कैसा आ रहा हो सभी टर्म का equal आ रहा हो ठीक है common आ रहा हो सब तो यह बात ध्यान रखना कि क्या है A2-A1 किया जाए या A3-A2 किया जाए common difference क्या आना चाहिए equal है difference की value से मानी चाहिए तभी वह AP होगी तो अगर आपको कभी कोई ऐसा question आ जाए कि check करके बताओ कि वह AP है या नहीं है given sequence तो आप क्या check करोगे A2-A1 equals to क्या आना चाहिए A3-A2 चिक है यह कुछ basic सी terminology है अब अगर आप इन term को ध्यान से देखो जैसे मालो यह हमारा first term है की यह हमारा second term है यह third है यह 4 अगर इसी तरह से अगर आप जहान से देखो तो हमारा यह जो टू है कि इस टू के लिए यहांपर डी के आगे क्या लिखा हुआ है कि यहां जो थ्री है इस थ्री के लिए यहांपर क्या इससे एक कम यहां जो फोर लिखा हुआ है इससे यहां पर एक कम है ना एक कम लिखा हुआ है तो अगर मैं इसी तरह से यहां पर पूछूं अगर यहां एक टैन लिखा जाता तो यहां पर क्या लिखा हुआ होता वोलो A plus 90 अब एगर मैं इसी तरह से यह पूछूँ कि अगर यहाँ पर A N लिखा होता तो यहाँ पर क्या होता N minus 1 into तो जितना यहाँ होगा उससे एक कम आया ना तो एरानी की किसी भी A P का जो Nth term होगा वो क्या होगा A plus N minus 1 into D यह कहलाता है Nth term of N A P यह इसको general term भी कहते है general term of A P क्या होगा करता है A plus N minus 1 into D चीक है यह कुछ terminology है basically जो आपको याद होनी चाहिए फिर से जान दो summarize कर रहा हूँ कोई भी A P इस form में होती है A, A plus D, A plus 2D A plus 3D and so on और last term क्या होता है A plus N minus 1 into D चीक है इस तरह से हुआ भरता है अच्छा इस में से first term क्या होता है बोलो first term क्या होता है common difference common difference क्या होता है D इसके एककल होता है A2 minus A1 और Nth term या general term Nth term of N A P क्या होगा करता है A plus N minus 1 A plus N minus 1 into D और to prove given sequence A P to prove given sequence A P क्या करना होगा अगर A2 minus A1 किसके एककल proof करना होता है A3 minus A2 फीक है ये बात है clear है और इसके अलावा एक चीज और है इस chapter के अदर वो है sum sum निकालना sum of N A P फीक है अगर यैसे ये sequence लिखा हुआ है इसी में बीच में plus का sign लगा दूना है इसे plus का sign लगा दूना होकर ये क्या बन जाएगा आब series क्या कहलाएगा series कहलाने लगेगा ठीक है series कहलाएगा series है ये sequence में अगर हम comma की जगए plus लगा दे तो क्या बन जाती है वो series कहलाता है और series का sum निकालने का फॉर्मला ये हुआ करता है sum of n टर्म का फॉर्मला होता है n by 2 2a plus n minus 1 into d ठीक है या n by 2 a plus l या मैं कहूँ l की जगए n टर्म ठीक है और इसके अलावा एक फॉर्मला और है जो आपको सभी बच्चों को याद रखना चाहिए उसको बेश भी एक उससे राता है nth term of an ap का फॉर्मला तो ये है और अगर मालो आपको निकालना हो last term या nth term from end बच्ची ये लिखना चाहिए क्या चीज nth term वहाँ से from end वो एक्वाल हुआ करता है last term minus n minus 1 into d ये बार आपके पास ऐसा हो जाता है कि आपको बोल दिया जाता है कि इस ap का last से 12 term निकालो end से 12 term निकालो ठीक है उसका फॉर्मला क्या होता है l minus n minus 1 into d ये है वो पूरा इस chapter के अंदर जो बच्चों को पता होना चाहिए पिर उसके बाद आप सारे कुश्चों से एक्जामपल सब कर सकते हैं चिकन आपको देखने को मिल जाएगा एक्जामपल नंबर वन इसमें एक एपी गिवन है थ्री बाइट्व वन बाइट्व माइनस वन बाइट्व माइनस थ्री बाइट्व एंड सो और वो केरा है राइट दा फॉर्स टर्म अंदा कॉमन डिफ्रेंस लिखना और अर्ट लिखना है को मट डिफ्रेंट्व ए तोटो सबस्क्राइब जो पहला नंबर होता है और हमें कॉमन डिफ्रेंस लिखना है कॉमन डिफ्रेंस का फॉम्ला क्या हुआ करता है तो सेकंड टर्म में से माइनस कर दो कितना आएगा माइनस टू बाइटू या माइनस का वन तो बहुता सब्सक्राइब यह फच्ट तर्म होता है और इसमें से मैनस कर दो और पॉमन डिफरेंस आ जाए पिरूर नहीं है इसमें से मैनस करते तब भी आइसर क्या आथा माइनस वन यह चीक है अब कोई भी सिक्वेंस को एपी होने के लिए क्या कंडीशन मस्ट है कि एक्वल हो एटू मैनस एवन एक्वस्टू एटू कितना है टैन एवन पोर एट्री 16 एटू 10 अब इसको सॉल्व करो 6 यहां पर तो यह क्या बन गया एक क्योंकि एक्वल आ रहा है तो इसलिए हम कहा देंगे यह एक एपी है और अगर यह एपी है तो वह कह रहा है उसके नेक्श्ट टू टर्म बताओ रैंगे क्या हुआ हो तो अभी हमें पहले से कितनी टरंगे भन है पोलो कि अध्य वेस्ट टर्म निकालना है लिए प्लस निमोंकि प्लस न ऑघाएी घा को कितने आई यह एव hy क्यछ्ट um मयां आ treatment है ट्वंटी एट चीक है ऐसी सिक्थ टर्म निकालो वह क्या रहा होगा ये प्लस फाइव डी है ना एक की वैलू कितनी है पॉर प्लस फाइव इंटू डी की वैलू सेक्स कितना आ जाएगा थाटी पॉर इस तरह से पहले अगर एपी प्रूफ करना एपी है तो पहले यह कंडिसन सैटिस्फाइड करा हो अगर इस सैटिस्फाइड हो जाए तो फिस्त और सिफ्त तर्म निकालना तो आसान है अगर देखो यह आपको एक अपी गिवन है इस एपी का आपको टैंथ टर्म निकालना है अब जो टैंथ टर्म होगा तो किस के एककल होगा कि ए प्लस गाइन डीके जितना यहां होता है उससे कम तो हमें किस-किस की जरूवत है बिसिकलि एक जरूवत है एक इतना है तू पर्स तर्म टू है और किस जरूवत है कॉमन डिफ्रेंस वह सेकुड टर्म में से सर्श्ट को मानेस कर लो कॉमन डिफरेंस भी आ गया हमारे पास ए है और डी है कितना अंसर आ जागा 40 तो बहुत आसान है कुछ भी नहीं है कर पाऊगे ए पता है डी पता है अब 10 टर्म के लिए क्या चाहिए कि ए प्लस 90 में ए और डी तो चाहिए ए और डी तो बड़े आसानी से निकली जाएगा वैली पुट करने है इसी तरह से मालों यह जी कुछ्छन की हम बात करें इस कुछ्छन में पूछ रहा है यह एक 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 है इस एक का कौन सा टर्म माइनस 81 रहा होगा कौन सा टर्म तो मैंने माना की एंथ तर्म माइनस 1 आ रहा होगा तो मैंने माना जो एंथ तर्म है वो क्या रहा होगा अब एंथ टर्म का फॉर्मला होता क्या है A प्लस N माइनस 1 इंटू D और इधर माइनस 81 चल रहा अब अगर आप देखो तो A की वेलू आपके पास है कितनी 21 और D की वेलू D आप निकाल लो 18 माइनस 21 कितना माइनस 3 D की वेलू माइनस 3 पुट कर लो चीक है 21 A C T का माइनस 3 का मल्टिप्लाई N में कराओगे माइनस 3 N आएगा माइनस 3 का इसमें कराओगे तो क्या आएगा प्लस का 3 और माइनस का 81 अब ये दोना प्लस करोगे तो कितना होगा 24 और ये 81 इधर आएगा तो इधर 3 N चल रहा है 3 से डिवैड करा दो 3 3 जा 9 और 3 5 जा 50 N की वेलू कितनी आजाएगी 35 यानि कि इस AP का 35 नंबर पर जो टर्म आ रहा होगा वो कितना रहा होगा माइनस एटीवन क्योंकि हमने ये माना था ना N की वेलू आ गई N की वेलू आई 35 यानि कि इस AP का 35 तर्म माइनस 81 होगा तो पूछ रहा है क्या इस AP में कहीं पर भी कोई टर्म 0 आता होगा अगर ऐसे नंबर गटाते जा रहे हो आप तो क्या इस AP में कहीं पर 0 लिखा होगा तो हमें तो नहीं पता कि 0 लिखा होगा यह लेकर नहीं यहले लिगे में यहां ज़ 25 Biz Internet क्या रहा होगा जेरो कि अब टार्म जीरो लेओ जोभी टर्म आपको नहीं पता है सिरो पर राई उसे इप्स चर्वह लिख का इस प्सक्क? इन टो डी कोस्ट गूव एक की वैलू कितनी है 21N पता नहीं डी की वैलू –3 डी की वैलू –3 गव खत्वाद ऑब 21 सटीक है –3-3 न हो जाएगा और प्लस 3 इक वैल टू 0 सिर्य एन इदना लेकर आजो ओ ऑप 3 और 21 मिलकर कितना हम 24 if you see in the night यानी कि इसी पी का जो एट तर्म रहा होगा वो क्या रहा होगा कोई पताः करना कि क्या यह वजा तर्म इस भी में आ रहा हो तो मालो दो एंथ नुंबर पर आ रहा होगा प्रेंड की वेलू पताः कर लो वहीं टर्म नंबर पर रहा होगा इस ढ़ी कि एप्लस हमारा ना तो हाँ एट हमारा क्या रहा होगा जीरो रहा होगा चीक है और यहां पर एग्जामपल नंबर फाइव में आपको दो टर्म उसने बता दिये वो कह रहा है थर्ड टर्म है आपका फाइव किसी एपी का थर्ड टर्म फाइव है और कौन सा टर्म गिवन है थर्ड टर्म फाइव है और सेवंथ टर्म नाइन है यहां लिग लेता हूँ सेवंथ टर्म कितना है नाइन है तो बताओ क्या रही होगी वो एपी किसी एपी का थ रट टर्म क्या होता होगा A plus 2D और 7 टर्म क्या होता होगा भोलो A plus 6D चीक है तो बताओ वो A P क्या रही होगी तो इसके लिए हम क्या करेंगे हमें पता है A plus 2D 5 है A plus 6D 9 है इन दोनों को आपसमें solve करके A और D की value निकाल लेते हैं चिक है तो यहाँ आजागा minus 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 यह क्या हो जाएगा cancel 6 में से 2 minus करेंगे 4D 9 में से 5 4D की value 1 यह जो D की value आई है इसको उठाकर यहाँ पर put कर दो A plus 6 into 1 equals to 6 दर जाकर minus करा दो किसकी value आ गई है अब आपके पास बच्चों A की value आ गई है D की value आ गई है अब आप बड़े आसानी से अपनी AP form कर सकते हो कोई भी AP किस form में होती है A, A plus D, A plus 2D, A plus 3D and so on ठीक है इस तरह से A की value कितनी है 3, फिर 3 plus D, D कितना है फिर 3 plus 2 into D, फिर इसका 3 plus 3 into D and so on तो हमारे पास जो final answer बनेगा वो क्या 3, 4, 5, है न, 6, ठीक है and so on ठीक है तो अगर आपको कभी भी AP form करनी हो तो आपको सिर्फ दो quantity चाहिए होती है एक तो A और एक D, और A और D मिलेंगे कैसे, उसके लिए उसने दो टर्म बता दिया आपको कि फिर 3rd term 5 है और 7 term 9 है, तो 3rd term A plus 2D होता है, 7 term A plus 6D होता है अब ये दो equation उसने इसलिए दी हैं, क्या आप इनको solve करके किसकी value निकाल लो D और A की, फिर बड़े आसानी से AP लिख जाएगा, चिक है न, ये एक आसान सा question है इसके बाद देखो, अगेन कुछ इस तरह का question आया, कि ये जो आपके सामने AP लिखी है क्या इस AP में कहीं पर 301 आ रहा होगा? 301 क्या इसका एक term होगा? तो हमें तो पता नहीं कि इसमें 301 कहीं आ रहा होगा या नहीं आ रहा होगा? हम माल लेते हैं कि इसका Nth term क्या रहा होगा? Nth term रहा होगा, अगर होगा तो Nth term रहा होगा 301 अच्छा N term होता क्या है? A plus N minus 1 into D अच्छा A की value कितनी है? 5 N minus 1 into D 11 minus 5 कितना? चीक है? 5 उदर जाकर क्या हो जाएगा? minus, तो 301 में से minus करादो 5 कितना बच जाएगा? 296 और इदर क्या चल रहा है? N minus 1 into 6 यह 6 कहां जाएगा? divide में, इससे divide करादो कितना आ जाएगा? 296 upon 6 296 upon 6 और यह minus का 1 चल रहा है है उदर जाएगा तो plus का हो जाएगा अब यह quantity size completely नहीं cancel हो रही होगी जहां तर मुझे लगता है, यह fraction में चल रहा होगा है न? क्योंकि इसको solve करोगे तो आपका यह बन जाएगा 296 plus 6 कितना बन रहा होगा? 300 302 upon में 6 और यह तो cancellation होगा नहीं पूरी तरफ से तो अगर यह cancellation नहीं होगा तो यह तो fraction में आ रहा है fraction का मतलब points में आएगा और हमारी जो n की value है वो एक positive integer होनी चाहिए यह fraction तो होई नहीं सकता क्योंकि अगर आप कोई term बताओगे तो ऐसी तो बताओगे कि यह first term, second term, third term ऐसा बताओगे कि यह 0.1 term, यह 0.23 term ऐसा कुछ होता है क्या? ऐसा तो कुछ होता नहीं तो इसका मतलब n तो हमेसा positive integer होगा आप यहाँ पर तो कोई positive integer आ नहीं रहा तो answer decimal में आएगा तो इसका मतलब n की किसी भी value के लिए यहाँ पर कोई भी term 301 नहीं हो सकता चीक है? therefore, because यहाँ पर लिख देना n क्या होना चाहिए? positive integer therefore 301 is not a term of this given AP clear होगी बात? अगर n की value मालो ऐसी आ जाती जैसे example लिए 35 तब उस बात का मतलब यह होता कि इस AP का 35th term 301 है जेकिन अभी इसको क्या पढ़ोगे? कौन सा term बताओगे? दो decimal में आ रहा है तो इसलिए हमने काया कि इसमें कहीं पर भी 301 नहीं आ रहा होगा नेक्स सुष्यन है how many two digit number are individual by three? ऐसे कितनी number होंगे two digit के जो three से divide हो जाते होंगे तो two digit के number स्टार्ट कहां से होते है? 10 से स्टार्ट होते हैं कहां से? लेकिन वह पहला number भी पता करना होगा last number जो two digit का होता वो तो 99 होता है अब 99 से जस्ट पहले आता है क्या? 98 वो तो divide होता नहीं 97 भी नहीं होता क्या हो जाता है? 96 divide हो जाता है 99 भी तो हो जाएगा three से divide यह तो मेरा सोचा ही नहीं क्या हो जाएगा? 99 नहीं हो जाएगा डिवाइट तो 3 से तो अब हमारे पास a की value कितनी है 12? 15-12 कितना 3 और nth term कितना है 99 अब इससे क्या होगा हमें a d और a n पता है n टर्म का formula लगाओ a plus n minus 1 into d तो a n को लिख लो क्या? और a 12 और n minus 1 into d कितना? 3 12 इदर लाकर minus करा दो तो यह कितना बच जाएगा? 87 और इदर चल रहा है n minus 1 into 3 3 का हाँ जाएगा? डिवाइड में 29 और यह 1 इदर लाकर plus कर लो तो n की वैलू आ गई यानि की 30 ऐसे नंबर होंगे टू डिजिट के जो किस से डिवाइड हो जाते हैं 3 से डिवाइड हो जाते हैं लिखो यह आपके सामने एक एपी गिवन है किस एपी का आपको 11 टर्म निकालना है बट इस टार्टिंग से नहीं एंड से निकालना है हां तो आपको अगर 11 टर्म प्रॉम एंड निकालना है उसका फॉर्मला क्या होता है एल माइनस एन माइनस वन इंटू डी एल लास्ट टर्म क्या है माइनस एन कौन से टर्म निकालना है 11 और डी की वैलू कितनी है कितना आएगा माइनस का 3 कि माइनस 62 और यह माइनस और यह माइनस प्लस हो जाएगा 11-110 इन इन टू 3 थर्ट्टी यह आ जाएगा चीक है अब वारे पास कितना बच जाएगा माइनस का 32 यह आपका अंसर बच जाएगा लास्ट तर्म, प्रम एंड क्या होना चाहिए, माइनस का, यह फोम्ला आपको याद रहना है, इना, क्या बोला है, इना, फ्लावर वेड, there are 23 रोज प्लांट, in first row, 21 in second row, 19 in third row, and so on, there are 5 रोज प्लांट, in last row, how many rows are there in the flower wet, how many row, row बतानी कितनी, पहली रो में कितनी है, second row में 21, 19 और last वाली रो में, वो पूच रहा है, यहाँ से बताओ, कितनी रो हैं, बतलब N की वेल बतानी, number of term बताने, basically कितनी है, आपके पास A है, और D भी है, 21 में से 23 माइनस कर दो, ठीक है, माइनस 2, और last term भी है, आपके पास कितना, 5, अब आप N term का formula रगा दो, A plus N minus 1 into D, A की वेलू 23, N पता नहीं, D की वेलू minus 2, Nth term यानि last term कितना है, 5, अब ये 23 इदर लाकर minus करा दो, minus का 18 बच्च जाएगा इदर, और इदर क्या चल रहा है, N minus 1 और in 2 में minus 2, minus 2 divide में लेकर आदो, कितना बच्च जाएगा इदर, 9, 1 इदर लाकर plus करा दो, N की वेलू कितनी आजाएगी, 10, यानि की number of rows कितनी रही होंगी, 10, ऐसी 10 रही होंगी, क्योंकि आप देखो 23 से कम कर रहा है, 2, 2 कम करता हुआ जा रहा है, 5 का आएगा, देखो, यह 1 है, यह 2 है, यह 3 है ना, अभी 19 के बाद फिर 17, फिर 15, फिर 13, फिर 11, फिर 9, फिर इसका 7 आया होगा, फिर 5, ऐसा करके अगर count करोगे तो आप 10 निवे नमबर पर यह 5 आ रहा हो, पोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना, चुनियत GS क्लासेज को और करे अपने board and JEE का सपना साकार, डाउनलोड दी आप नाओ,